इन्होंने किया है भाषा आर्ता को लेके, जो भाषा आर्ता को शून्य कर दिया है, उसको लेके जो छेड़खानी किया विज्ञापन में, उस पर पहला बचाव लगातार कर रहे हैं कि सर जो हिंदी की पेपर थे बहुत हाई लेवल का था, इसलिए हमने हिंदी के पेपर को शून्य कर दिया। तो वहां भी क्वेश्चन उठेगा कि अगर पेपर हाई लेवल का बन गया तो आपने उस पेपर को रद्द क्यों नहीं कर दिया, नए सिरे से दोबारा पेपर लेने के घोषणा क्यों नहीं किया? अगर पेपर आ गया और सभी ने पेपर दे दिया तो उसके अगले दिन क्यों नहीं घोषणा कर दिए, पेपर जांचने के बाद घोषणा क्यों किए? यहां पे जाके हर हालत में सरकार फंस जाएगी। अतुल प्रसाद साहब, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि कल 27 तारीख और पटना हाईकोर्ट में सरकार के तरफ से यानी BPSC के अतुल प्रसाद सर उपस्थिति अपना दर्ज कराएंगे और अपना बचाव पक्ष रखेंगे कि BPSC TRE 2.0 में भाषा अर्हता को शून्य क्यों किया। आपको बता दें, इससे पहले पहली हेयरिंग में हम लोग उपस्थित थे और बताया गया था कि भाषा अर्हता में छेड़खानी की गई, उर्दू बांग्ला के स्थान पे हिंदी का पेपर कराया गया था और विज्ञापन में छेड़खानी केवल इसलिए की गई कि ताकि कट ऑफ को अपने हिसाब से बनाया जा सके और अपने हिसाब से लड़कों को भर्ती किया जा सके, जो कि एकदम विज्ञापन के विरुद्ध ये कार्य हुआ है। तो विज्ञापन के आधार पे रिजल्ट को जारी किया जाए, तो इसके बचाव में आज अतुल प्रसाद सर के वकील उतरेंगे। हो सकता है अतुल प्रसाद सर भी पहुंचे और बहुत सारे सरकार के तरफ से अपने अपने विचार रखने के लिए वहां लोग उपस्थित रहेंगे। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ा क्वेश्चन हो पड़ता है कि आखिर अपने बचाव में क्या रख पाएंगे लोग। देखिए, पहली चीज, ये लोग अपने बचाव में छेड़खानी जो इन्होंने किया है भाषा अर्हता को लेके, जो भाषा अर्हता को शून्य कर दिया है, उसको लेके जो छेड़खानी किया विज्ञापन में, उस पर पहला बचाव लगातार कर रहे हैं कि सर जो हिंदी की पेपर थे बहुत हाई लेवल का था, इसलिए हमने हिंदी के पेपर को शून्य कर दिया। तो वहां भी क्वेश्चन उठेगा कि अगर पेपर हाई लेवल का बन गया तो आपने उस पेपर को रद्द क्यों नहीं कर दिया, नए सिरे से दोबारा पेपर लेने के घोषणा क्यों नहीं किया? अगर पेपर आ गया और सभी ने पेपर दे दिया तो उसके अगले दिन क्यों नहीं घोषणा कर दिए, पेपर जांचने के बाद घोषणा क्यों किए? यहां पे जाके हर हालत में सरकार फंस जाएगी। अतुल प्रसाद साहब के पास कोई जवाब नहीं रहेगा। दूसरा जवाब ये रहे, हो सकता है कि ये हम लोगों को गुमराह करने के लिए एक और जवाब दे पाए कि बिहार के लड़के ज्यादातर फेल थे। अरे भैया, सभी जानते हैं कि बिहार में सबसे अधिक प्रचलित भाषा हिंदी है, तो हिंदी में क्या बिहार के लड़के फेल हो सकते हैं? कभी नहीं हो सकते। आपको इन बातों का सही तरीके से जवाब देना पड़ेगा। वहीं पे बांग्ला और उर्दू की जगह अगर बात किया जाए तो बचाव के लिए ये कह सकते हैं कि बांग्ला और उर्दू का पेपर तैयार नहीं कर पाए या बांग्ला और उर्दू के इतना विश्वास नहीं था कि इतने अधिक कैंडिडेट पहुंच पाएंगे, या ये भी कह सकते हैं कि कम कैंडिडेट पहुंचने के कारण हम इस भर्ती प्रक्रिया में बांग्ला और उर्दू का पेपर नहीं रखे। तो कोर्ट इनसे क्वेश्चन वहां पे करेगा कि जब आपको पता था कि बांग्ला और उर्दू के स्टूडेंट बिहार में नहीं है तो दूसरी भाषा जो उर्दू है वो बिहार की क्यों है? और बांग्ला की बात है तो बांग्ला भी आपके आधे जो बिहार है, पूर्वी बिहार है, वहां पे बोली जाती है। तो बांग्ला और उर्दू दोनों के लिए महत्वपूर्ण है। और आपको जब ये पता था कि बांग्ला और उर्दू के लिए लड़के अवेलेबल नहीं हो पाएंगे तो फिर आपने पेपर क्यों लिया, इस विषय में भर्ती क्यों किया? भर्ती किया तो इसका पेपर जारी करना अत्यधिक आवश्यक था, जिसको लेके उर्दू और बांग्ला का तो पेपर दोबारा होना तय है, क्योंकि विज्ञापन के आधार पे उर्दू और बांग्ला का पेपर लेना था और उर्दू और बांग्ला के आधार पे ही चयन भी होना था, जो कि इसका एक सब्जेक्टिव पॉइंट भी बनाया गया था। हिंदी जो सब्जेक्ट है, इंग्लिश सब्जेक्ट है, उसको लेके भाषा अर्हता का एक लेवल दिया गया था कि जिससे इंग्लिश भी कुछ लोगों को आए और हिंदी भी आए, ताकि इंग्लिश और हिंदी मिक्सअप करके हमारे बिहार राज्य के नए युवाओं को आगे बढ़ा सके। तो भाषा अर्हता को शून्य कर देना और उसके बाद आके बेतुका जवाब दे देना मीडिया के सामने कि भाषा अर्हता इसलिए शून्य कर दिया क्योंकि जो लेवल था बहुत हाई चला गया था। तो लेवल जिस दिन हाई गया था उसी दिन आप पेपर रद्द कर दिए होते, या पेपर जारी करने से पहले उसकी जांच क्यों नहीं की गई, उसके बारे में ये जानकारी क्यों नहीं ली गई कि आखिर हार्ड है कि नहीं है। आप कॉपी चेक करने के बाद ये डिसाइड करते हैं कि पेपर हार्ड था, तो ये एकदम सारा सार गलत है और एकदम स्पष्ट करता है कि आपने इस भर्ती को धोखाधड़ी के तरीके से भर्ती कराने का प्रयास किया। एक सेंटर के हजारों लड़के मेरिट लिस्ट में आ जाना एक अपने आप में ही संदेह का दायरा पैदा करता है कि आखिर एक सेंटर के ज्यादातर लड़के मेरिट लिस्ट में किस आधार पे आ गए और उनको भर्ती क्यों कराया गया, उनको एक सीट पक्की क्यों की गई। उसके कारण पूरे बिहार में मेरिट लिस्ट गड़बड़ा गया। पांच ऑप्शन था जहां पे उम्मीदें थी सभी की कि मेरिट लिस्ट बहुत अधिक उठेगी तो सत्तर तक उठेगी, वो मेरिट लिस्ट नब्बे पार चला गया, निन्यानवे तक मेरिट लिस्ट जा रहा है। तो एकदम स्पष्ट था कि कहीं ना कहीं भाषा अर्हता को शून्य करने का मेन रीजन यही था कि आपने जो घपलेबाज हैं वो भाषा अर्हता की तैयारी नहीं कर पाए, भाषा अर्हता का पेपर उनके तब तक नहीं पहुंच पाया होगा, जिसके कारण सूचनाओं के आधार पे इस भर्ती प्रक्रिया में भाषा अर्हता को शून्य किया गया और भाषा अर्हता को हटा के बिहार के युवाओं को बाहर करने का रास्ता दिखाया गया।
सभी को पता है कि 10 परसेंट आरक्षण है, 10 परसेंट आरक्षण है तो अदर स्टेट 10 परसेंट आरक्षण के बावजूद आपने 15 परसेंट की सीटें अगर बिहार को किसी अन्य राज्य को दे दिया, इसका मतलब 5 परसेंट अधिक सीटें आपने किसी अन्य राज्य को दे दिया, इससे बिहार के 5 परसेंट युवक छट गए जिनको कि बिहार के तहत भर्ती होना था। बिहार में अपने ही स्टेट के लड़के बाहर हो गए और वो दूसरे स्टेट में जाके कहीं गारा माटी का काम करते हैं, कहीं ईंट पत्थर का काम करते हैं, तो उनके जीवन पे क्या प्रभाव पड़ेगा? क्या आपको वोट देंगे? अगर अभी भी ये लोग नहीं जग रहे हैं, अभी भी नहीं समझ रहे हैं कि मैं किस बात को रख रहा हूं, तो इनके लिए भी, जीवन के लिए भी खतरे की घंटी है। यहां तक शिक्षा मंत्री ने, चंद्रशेखर यादव जी ने भी साफ स्पष्ट किया कि अधिकारियों की मनमानी साफ स्पष्ट होती है कि इन्होंने अपने आधार से भर्ती किया, इसमें किसी भी प्रकार का शिक्षा मंत्री का प्रवेश नहीं था और अपने आधार से भर्ती करने के कारण शिक्षा मंत्री को हटाया गया कि जा सारा आरोप शिक्षा मंत्री पे आ जाए और बाद में सरकार को गिरा दिया गया कि शिक्षा मंत्री गलत कर रहा था, धांधली कर रहा था। अगर नीतीश सर को जांच कराना है तो सबसे पहले शिक्षा विभाग का जांच कराना चाहिए, क्योंकि इस क्षेत्र में सबसे अधिक भर्ती हुई थी और सबसे अधिक भर्ती होने के कारण यहाँ का जांच होना अत्यधिक आवश्यक है। BPSC TRE 1.0 में बहुत अधिक लड़के पकड़े गए, आधे से अधिक फरार हो गए, यानी भर्ती जो है 60 परसेंट भी नहीं रह गई, 60 परसेंट भी भर्ती नहीं रह गई, साफ स्पष्ट है सूचनाओं के आधार पे 60 परसेंट भी सही लड़के नहीं रहे, तो इस भर्ती को रद्द क्यों नहीं किया गया? और ये मामला कोर्ट में भी है। दूसरा चीज कि BPSC 1.0 और 2.0 की भर्ती अभी तक क्लियर नहीं हुई, आपने 3.0 की भर्ती सामने क्यों लाए? और इसको लाने का मतलब है कि आप ये चाहते हैं कि बिहार के युवाओं को किसी न किसी माध्यम से रोका जा सके, बिहार में किसी न किसी माध्यम से इनको वोट का जरिया केवल बना के अपने लिए वोट लेके बिहार में और केंद्र में सरकार को स्थापित किया जा सके, तो ये बिहार राज्य के युवा नहीं होने देंगे। बिहार राज्य के युवाओं को प्रगति चाहिए, बिहार राज्य के खिलाड़ियों को प्रगति चाहिए। उन युवाओं को जो एनसीसी कर रहे हैं, वो ये युवा जो बीपीएड बीपीई जैसे कोर्स करके बैठे हुए हैं, आपने बीपीएड बीपीई बीएड जैसे कोर्सों के खिलाफत भी जाके कार्य किया, आपने इनके इतने योग्य टीचरों को अयोग्य घोषित करने का प्रयास किया। आपको क्या लगा कि ये शिक्षक शांति से बैठे रहेंगे और आपके प्रति आवाज नहीं उठाएंगे? आज शिक्षा मंत्री हटे हैं, कल याद रखिएगा पूरी सरकार हटेगी, ये मेरे को विश्वास है। अधिक से अधिक वीडियो शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद।